जय हिंद बच्चों, वेलकम। 7 October 2023 के दिन अपन देखेंगे, जैसे कि रोज़ देखते हैं, The Hindu और Indian Express के वो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ और सिर्फ वही आर्टिकल्स हम कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं विद The Hindu. सो पहला आर्टिकल है, आपको बस याद रखना है कि जो नोबेल पीस प्राइज़ है इस बार किसको मिला है। एक फीमेल है, ईरानियन एक्टिविस्ट है नरगिस मोहम्मदी, उनको मिला है। ये अभी जेल में है और इनको वहाँ के डेमोक्रेसी और वीमेन राइट्स के लिए जो है जो है सज़ा हुई थी, राइट, और इसीलिए उनको जो है नोबेल पीस प्राइज़ मिला है। ये काफ़ी टाइम से जो है वहाँ ईरान में जो है वीमेन राइट्स और डेमोक्रेसी के लिए आवाज़ उठा रही थी। ओके, चलो फिर इसमें तो इतने ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको नाम याद रखना है। नाउ अगला आर्टिकल है आपके पेज नंबर 6 पे, aligning higher education with the United Nation S D Gs. S D Gs आपको पता होंगी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। ये क्या है अगर नहीं पता है तो मैं आपको थोड़ी सी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बैकग्राउंड नॉलेज दे दूँ। 17 गोल्स हैं और 169 जो है टारगेट्स हैं जिनको अचीव करना है। सारे 193 जितने भी मेंबर हैं यूनाइटेड नेशन कंट्रीज़ के, यूनाइटेड नेशन में जितने भी कंट्रीज़ मेंबर हैं 193, सबको मिलके 2023 तक, 2020-30 तक ये जो गोल्स हैं उनको अचीव करने का ट्राई करना है। और इंडिया को भी उसी से अपना जो N E P new, new education policy है, राइट, उसको अलाइन करना है। जो हायर इंस्टीट्यूशन है इंडिया के, उनको अपने बहुत सारे प्लान्स, बहुत सारे जो है रीस्ट्रक्चर करने पड़ेंगे। तो वही बात हो रही है कि अलाइन करना पड़ेगा हमें यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलप गोल, डेवलपमेंट गोल्स जो हैं उसको अचीव अगर करना है 2030 तक, तो हमें भी अपने एजुकेशन पॉलिसी को उससे अलाइन करना पड़ेगा हायर इंस्टीट्यूशन को। ओके, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। नाउ जो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme है वो रन आउट ऑफ फंड्स मीन जो है ज़्यादा और बजट की डिमांड कर रही है, क्योंकि पिछली बार से इस बार 60,000 करोड़ का बजट सैंक्शन हुआ था, जो कि पिछली बजट से 33% के अराउंड वो कम है। तो आपको याद रखना है कि जो फंड है वो कम हुए हैं, राइट, पिछली साल से, और जो है ज़्यादा बजट की ज़रूरत है। और इसका फुल फॉर्म आपको पता है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, right. चलो फिर आगे बढ़ते हैं। Now India to hold discussion with Canada during G twenty का ही एक पार्ट है पी ट्वेंटी, जिसमें प-, जितने भी जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं उनकी पार्लियामेंट के जो स्पीकर्स हैं, जैसे इंडिया के, उम, पता है आपको ओम बिरला जी हैं, उसी तरह जो बाकी कंट्रीज़ के पार्लियामेंट स्पीकर्स हैं वो नेक्स्ट मंथ मिलेंगे। इस बार आपको पता है जी ट्वेंटी मीट कहाँ हुआ था, न्यू दिल्ली में, इंडिया में हुआ था, तो वहाँ पे मिलेंगे। तो जो है कनाडा ने भी अश्योर किया है कि हाँ हम भी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, हमारे भी जो स्पीकर आएंगे। तो इंडिया ने बोला है, श्री ओम बिरला जी ने बोला है कि हम जो है सारे इश्यूज जो हैं मैं वहाँ के सीनेट के जो स्पीकर हैं उनके साथ डिस्कस करूंगा, ऐसा इंडियन हमारे पार्लियामेंट स्पीकर का जी का बोलना है, राइट। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। Now 2 out of 5 amphibians are facing extinction threat due to climate change, right. ये देखो दो बार हो गया, sorry for that, right, typing error है। Now amphibians क्या होते हैं मैं आपको सिंपल बता दूं ताकि आप समझ जाओ। जो जो धरती और पानी दोनों पे रह सकते हैं, जो दोनों में सर्वाइव कर सकते हैं, जैसे फ्रॉग हो गए, टॉड हो गए, ये सारे जो जीव हैं, पांच तरह के जीव हैं, उनमें से जो है दो एक्सटिंक्शन में जो है जाने की संभावना है उनके उनके ऊपर। और सबका रीज़न क्या है पता है आपको? क्लाइमेट चेंज। आप जितनी भी चीज़ें देख रहे हो, शॉर्ट रेनफॉल हो गई, जो ग्लेशियर्स हो गए, ग्लोफ हो गए, जो सिक्किम में अभी आपको मैंने कवर किया था पिछले दिनों, आज भी उसके ऊपर आर्टिकल है, वो सारी चीज़ें जो हैं सबका जो है बेसिक रूट जो है क्या है, वो क्लाइमेट चेंज है। उससे क्या हो रहा है, जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो हाई हो रहा है, राइट। तो यही आपको ध्यान रखना है। एम्फीबियंस क्या होते हैं ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, जो जल और पृथ्वी दोनों में सर्वाइव कर सकते हैं, राइट। चलो नाउ आगे बढ़ते हैं। RBI flags inflation risk to stability. जो हमारे आरबीआई के हेड हैं, चेयरमैन हैं, वो शक्तिकांत दास, उन्होंने बोला है कि जो जो पॉलिसी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, वो जो है इन्फ्लेशन रिस्क को काफ़ी जो है अच्छे से मॉनिटर कर रही है और जो रेट है वो अभी सिमिलर ही है जो पिछली बार था, और जो इन्फ्लेशन है वो चार परसेंट तक रखने की कोशिश कर रही है। और ऐसा शक्तिकांत दास जी का कहना है कि गवर्नमेंट की जो मैक्रो इकोनॉमिक्स पे जो इनस्टेबल इन्फ्लेशन आने वाला है उसको हम चार परसेंट रखने की कोशिश करेंगे। ओके, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। The Hindu में आपके लिए इतने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे, अब हम the Indian express को कवर करेंगे। तो ये जो है रेड फ्लैग्स था 2005, तीस्ता थ्री डैम जो था, जो मैंने आपको बताया कि सिक्किम में जो है अभी जो पिछला ग्लोफ आया था, जो आउटबर्स्ट आया था, उसमें वो ढह गया पूरी तरह से, लेक आउटबर्स्ट हुआ। मैंने आपको बताया था इस बारे में कि जो लेक है, राइट, जो वो ढाई गुना अपने जो एक्चुअल साइज थी 1989 में जितनी साइज थी उससे ढाई गुना ज़्यादा बढ़ चुका है। और ये जो लेक्स होती हैं ये आपको ग्लेशियर्स के, माउंटेन के पास होती है। तो जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, पानी जैसे जैसे बर्फ़ पिघल रही है, उनका जो पानी उसमें ज़्यादा आ रहा है, तो इस तरह की जो आउटबर्स्ट होती है, लेक आउटबर्स्ट होती है, उससे जो बहुत ज़्यादा आपको पता है नुकसान होता है, कितने गाँव में पानी घुस गया था। तो ये आपको न्यूज़ ऑलरेडी पता होगी, मैंने पिछले दिनों भी कवर किया था, पूरे डिटेल में कवर किया था, आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो, पाँच दिसंबर वाले वीडियो में मैंने कवर किया था। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ ये दिल्ली के बारे में न्यूज़ है। जैसे आपको पता है कि वहाँ का पॉल्यूशन जो है, एयर क्वालिटी अगेन जो है अभी से, दिवाली अभी आई नहीं है, लेकिन अभी से जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है डिप्स टू पुअर हो चुका है। ये कंडीशन जो है प्रिवेल टिल संडे तक रहने वाली है। और जी आर ए पी क्या होता है कि ग्रेडेड रेटिंग जो एक इंडेक्स होता है, राइट, स्टेज वन पे है। स्टेज वन का मतलब है कि दिल्ली एरिया में जितने भी कंस्ट्रक्शन और डिमोलिशन, अगर कोई डिमोलिशन का भी प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट का, उन सबको रोक दिया जाएगा, क्योंकि जो उनके पार्टिकल्स है वो हवा में और मिलेंगे तो एयर क्वालिटी और पुअर होगी। तो दिल्ली में अभी फ़िलहाल जो है स्टेज वन लग चुका है, गवर्नमेंट ने इम्पोज कर दिया है। दैट मीन्स वहाँ पे कोई भी कंस्ट्रक्शन जो 500 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा की बड़ी बिल्डिंग्स हैं, प्रोजेक्ट है उनमें नहीं होगा अभी दिल्ली में, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ ये मैंने आपको कवर कर दिया था The Hindu में कि कनाडा ने कंफर्म किया है कि वो पी ट्वेंटी जी ट्वेंटी का ही जो पार्ट है पार्लियामेंट्री कमेटी की सबमिट है और इंडियन हमारे स्पीकर जो हैं वो वेरियस इश्यूज पे बात करेंगे कैनेडियन सीनेट स्पीकर के साथ। नाउ व्हाट वुमेन नीड, ये जो ये जो एडिटोरियल है राइट, पेज नंबर टेन पे Indian Express पे ये बात करें कि फीमेल्स को क्या चाहिए। जैसे अभी आपको मैं बता दूं, ये जैसे मध्य प्रदेश में अभी वहाँ के जो सी एम है श्री शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने बोला कि थर्टी फाइव परसेंट कोटा वुमेन को दिया जाएगा सारे गवर्नमेंट जॉब्स में, सिर्फ और सिर्फ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को छोड़कर, क्योंकि फॉरेस्ट आपको पता है जंगलों में जो है थोड़ा सा टफ होता है काम करना, राइट। तो उस डिपार्टमेंट को छोड़कर सब में उनको थर्टी फाइव परसेंट मिलेगा। और अब इलेक्शन भी आने वाले हैं तो ये जो फीमेल वोटर्स हैं वो अब और ज़्यादा वोट, अभी वोटिंग परसेंटेज उनका बढ़ गया है, तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये सारे डिसीजन, अभी आपको बहुत सारे ऐसे डिसीजन मिलेंगे क्योंकि कि चुनावों का मौसम आने वाला है, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं हम। Now peace Nobel prize for jailed Iranian women activist, मैंने आपको बता दिया इनके बारे में कि उनकी लाइफ क्या थी, राइट। वहाँ ईरान में जो है काफ़ी सालों से जो है वो वुमेन राइट्स के लिए और डेमोक्रेसी के लिए लड़ाई लड़ रही थी और उनको जो है जेल हो चुकी है, फिलहाल वो जेल में है और उनको ही जो है नोबेल पीस प्राइज़ मिला है। The Hindu में मैंने आपको उनका नाम बताया था, तो अब आप मुझे यहाँ इस आर्टिकल पे कमेंट करके बताओगे पॉज करके कि उनका नाम क्या है। ओके, तो इतने इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे आज के लिए आपके, और कोई भी आपको डाउट हो तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आपको कैरियर में कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है या बीच में आपको उलझन महसूस हो रही है, किसी भी तरह की आपको कैरियर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो आप हमारे प्रो काउंसलर से जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सारे के सारे काउंसलर्स काफ़ी हेल्पफुल हैं, आप किसी छोटी से छोटी बात भी उनसे डिस्कस कर सकते हो अपनी, तो उसके लिए भी आपको हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करना पड़ेगा। और मैं ऐसे ऐसे ही आपके लिए टू द पॉइंट और सिर्फ और सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जुड़े फैक्ट्स वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स एंड एडिटोरियल्स लेके आता रहूँगा। कल फिर आपसे मिलूंगा, तब तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। Bye, take care.